मतुरा के थाना कोसी कला इलाके के कोटवन चोकी पर तैनात एक दरोगा और कॉंस्टेवल को निलंबित करतिया गया है वहीं जब तकी गई शराब को बेचने के आरोप में चार लोगों को भी गिरफतार किया गया है आपको बता दे कि मतुरा की थाना कोसी कला की कोटवन पुलिस चोकी उतर परदेश हर्याना सीमा पर स्थित होने के कारण यहां पर शराव माफिया पूरी तरह से हावी रहते हैं और शराव तुसक्री का बड़ा कारोबार चलता है जबत की गई शराव को बेचे जाने के आरोप में डायल हंड्रेड के एक दरोगा वा कॉंस्टेबल सहीत चार लोगों को गिरफतार किया गया है वही कोटवन चोकी परतेनात एक दरोगा और कॉंस्टेबल को निलंबिट किया गया है एसपी गोरव ग्रोवर का कहना है कि इस तरह कि सूचना काफी समय से प्राप्त हो रही थी उसके बाद शराव जबत की गई शराव को बड़े पैमाने पर बेचा जा रहा है और इस सूचना के अधार पर जाज किये जाने पर पूरे मामले का खुलासा हो जाने पर चार लोगों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है वहीं दो पूलिस कर्मियों को भी निलंबित किया गया है उनका कहना है कि इस पूरे मामले की गहन चान भीन की जा रही है जाच में जो भी और अन्य तत्थे उभर कर सामने आएंगे उनके विरुद भी कारेवाही की जाएगी मत्रो के खाना कोसी की कोटवन चौकी पर जबत की गई शराब के चोरी होने वे विक्री के समझ में शिकायते प्राप्त हो रही थी इस पर कारवाही करते हुए पुलिस द्वारा दो व्यक्तियों को विष्णू वैथांसी को अरेस्ट किया गया है इस पूरे प्रकरण में कॉंस्टेबल अनिल जो की डायल 112 पर निफ्थ है वे हैड कॉंस्टेबल सतिंदर पचौरी जो की कोटवन चौकी पर निफ्थ है इनकी सनलिक्ता भी पाई गई है इस प्रकरण में चार वकरण में दर्ज किये गए है इन सभी चारों लोगों को अरेस्ट करके जेल भेजा जा रहा है इसके अतिरिक्त चौकी कोटवन प्रभारी को लापरवाही के चलते वेहेड मेरी को लापरवाही के चलते निलंबित कर दिया गया है इस प्रकरण में प्रारंबिक जांच SP सेकरोटी को मार्क की गई है और कोटवन चौकी पर जो भी इसके इलावा जो शराब जो चोरी हुई है उसके समन्ध में तरिक उकदमा पंजिकत कराया है। चाहिए इसके समन्ध में तरिक उकदमा करवा जो चोरी हुई है।